Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Diya aur bati hum में आप आगे देखेंगे कि बाबू कह रही हैं कि संध्या से मोहित की शादी की पूरी ज़िम्मेदारी संध्या बिंदड़ी को उठानी होगी, क्योंकि मासा ने भी पूरी ज़िम्मेदारी संध्या बिंदड़ी को दी है। फिर इधर आप आगे देखेंगे कि छवि कह रही है कि अगर संध्या भाभी सा अगर मोहित भैया की शादी की ज़िम्मेदारी उठाएँगे तो उनकी शादी के तो काम हो ही गया। इधर आप आगे देखेंगे कि बाबू कह रही हैं कि अगर ज़िम्मेदारी उठाएगी नहीं तो ज़िम्मेदारी उठाना आएगा कैसे, वो सीखेगी कैसे। फिर आप आगे देखेंगे कि बाबा सा कह रहे हैं कि संतोष, एक अनुभवी होना और एक नए इंसान को काम सौंप देना, दोनों में फ़र्क होता है। सूरज वहीं बैठा सुन रहा होता है, कुछ नहीं बोलता। आगे आप देखेंगे कि भाभो कहती हैं कि या तो उसको मीना बीनड़ी और उसके टाबर की पूरी ज़िम्मेदारी उठानी पड़ेगी, उसके खाने पीने का, उसके लड्डू का सारा इंतज़ाम करना पड़ेगा। फिर संध्या कहती है कि बाबू बाबू सही कह रही हैं, मैं मोहित भैया की शादी की ज़िम्मेदारी ज़रूर उठाऊँगी। और फिर आगे आप देखेंगे कि वहाँ पे चतुरी खड़ी देख रही होती है, सब सुन रही होती है, बाबा कुछ नहीं बोलती। फिर संध्या ये कह दे के वहाँ से निकलती है। फिर आप आगे देखेंगे कि सूरज वहाँ पे खड़ा है। सूरज फिर संध्या की हेल्प करता है और वो बताता है कि उसको कौन सा काम कब करना है और क्या-क्या काम करना है। तो संध्या कहती है कि मैं एक चार्ट बना लेती हूँ और उस पर ये लिख लेती हूँ कि कौन सा काम कब करना है, इससे हमें हेल्प भी मिलेगी। तो सूरज कहता है ठीक है। फिर इधर आप देखेंगे कि सूरज संध्या को बता रहा होता है और फिर उसके बाद सूरज देखता है कि संध्या की सात किताबें रखी हैं जो उसको सात दिन में पढ़नी है। और फिर वो ये सोचता है कि कैसे टाइम को मैनेज किया जाए कि इनकी पढ़ाई का भी समय निकाला जा सके। फिर वो संध्या के लिए एक चार्ट पेपर बनाता है और फिर वो संध्या से कहता है कि मैंने भी आपके लिए एक चार्ट बनाया है जिसमें आपको ये देख, दिख पता चलेगा कि आपको कब पढ़ाई करनी है। और फिर संध्या ये देख के खुश हो जाती है। फिर आप आगे देखेंगे कि सूरज और संध्या मिल बांट के काम कर रहे हैं और सूरज बताता है चार बजे पढ़ाई के लिए, तो संध्या कहती है उस समय धूप आती है, उस समय मैं पापड़ आपड़ बनाऊंगी, उस समय तो मैं नहीं पढ़ सकती। फिर आप आगे देखेंगे भाभो टाबर की मालिश कर रही होती हैं और संध्या मंगौड़ी का पेस्ट बना करके लेके आती है। संध्या लगाने जा रही होती है तब तक बाबा साहब आ जाते हैं। वो बताते हैं कि पहले तुम स्वास्तिक बनाओ और स्वास्तिक बना। इधर आप देखेंगे संध्या मंगौड़ी बनाने जा रही है और वो सूरज की तरफ देखती है। इधर सूरज कुछ नहीं बोल रहा और वो वहाँ पर तेल लगा करके मंगौड़ी सही से लगा देती है। फिर आप आगे देखेंगे कि संध्या मंगौड़ी लगा रही होती है और वो सूरज की तरफ देखती है। फिर इतने में देखेंगे कि संध्या बहुत खुश हो जाती है और वो देखती है कि उसने जब वो।